इससे पहले वाली वीडियो में हमने आधे के बारे में पढ़े, आधे को किस तरह जाहिर करते हैं ना। अब हम पढ़ेंगे कसर में पाव। पाव हिस्सा यानी कितना हिस्सा। ये आपके सामने एक मुरब्बा शक्ल नज़र आ रही है, है ना। इसके अगर किसी चीज़ के चार बराबर बराबर हिस्से करें तो और उसमें से एक हिस्सा, ये हिस्सा होता है पाव। किसी चीज़ के चार बराबर बराबर हिस्से करें और एक हिस्सा लेना है तो वो एक हिस्सा पाव कहलाता है। अब देखो इसी तरीके से ये मुरब्बा है, हमने यहाँ पर उसके चार बराबर बराबर खड़ी लाइनें करके हिस्सा किए। इसी तरीके से ये भी मुरब्बा है, इसके हमने चार इस तरीके से हिस्से किए ना, एक आड़ी लाइन एक खड़ी लाइन। तो ये एक हिस्सा जो है ये मुरब ये जो है पाव कहलाता है, है ना। ये पाव हिस्सा है, ये पाव, ये पाव, ये पाव, है ना। चार पाव मिलकर एक मुरब एक मुकम्मल शक्ल बनती है। इसी तरीके से ये मुस्ततील नुमा है, ये मुस्ततील है, इसके हमने इस तरीके से चार बराबर बराबर हिस्से किए तो एक हिस्सा पाव कहलाता है। ये भी पाव शक्ल है बच्चों, ये भी पाव है, ये पाव, ये पाव है ना। पाव और पाव मिलकर आधा बनता है, पाव और पाव मिलकर आधा बनता है, आधा और आधा मिलकर एक बनता है। ये मुरब्बा है आपके सामने बच्चों, इसके हमने इस तरीके से चार हिस्से किए तो एक हिस्सा जो है वो पाव कहलाता है। अभी ये आपके सामने मुसल्लस है, ये मुकम्मल मुसल्लस नज़र आ रहा है। इसके हमने हिस्से करना है हमें, लेकिन बराबर बराबर करना है, कोई छोटा नहीं कोई बड़ा नहीं। अब देखो हमने ये मुसल्लस के चार बराबर बराबर हिस्से किए तो एक हिस्सा पाव कहलाता है। अब ये एक मुकम्मल दायरा है, इसके हमने चार बराबर बराबर हिस्से किए हैं ना बच्चों, तो एक हिस्सा पाव कहलाता है। पाव को कसर में एक बटे चार लिखते हैं, यानी एक चीज के चार हिस्से करना तो हर हिस्सा पाव कहलाता है, हर हिस्सा पाव कहलाता है। कसर कसर की जबान में इसको एक बटे चार लिखते हैं। आया बच्चों समझ में? अल्लाह हाफिज।